जादतर लोगों को लगता है एरक्राफ्ट केरियर पे खड़े फाइटर जैट किसी भी टैम टेक आफ कर सकते हैं लेकिन क्या आप लोग जानते हैं जब एरक्राफ्ट केरियर रुका होता है तो कोई भी जैट प्रेन टेक आफ नहीं कर सकता आपकी जानकारी कले बता दे एक fighter jet को काफी लंबा runway चाहिए होता है लेकिन सबसे बड़े aircraft carrier पे भी 200 से 300 मीटर लंबाई runway होता है जिस वसे से fighter jet को परियाप्त speed नहीं मिल पाती इसलिए carrier को कुछ speed में चलाया जाता है ताकि fighter jet को परियाप्त speed मिल पाए और फिर इसे catapult नाम की टेकनीक से launch कर दिया जाता है और वीडिये informative लगे हो तो हमारे चैनल को subscribe करें